नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। हिंदुस्तान जैसे मुल्क में प्राइवेटाइजेशन का आम जनता पर कैसा प्रभाव पड़ता है, अगर इसे समझना है तो रेलवे का अध्ययन करना चाहिए। तो आज हम ही से बात करने के लिए रेलवे के निजीकरण पर हैं रेलवे पर दशकों से लिखने वाले पत्रकार अरुण कुमार दास। तो रेलवे के निजीकरण पर बात करने से पहले कल की जो घटना घटी है, जिसमें आईआरसीटीसी जो रेलवे की एक सहायक कंपनी थी, उसको डिसइन्वेस्टमेंट करने का फैसला लिया गया है पहली बार उसको। तो इसके बारे में बताइए कि एज एन कॉरपोरेशन वो कैसे विशेष थी और यहाँ पे आईपीओ का मतलब क्या है और ये किस तरीके से जबकि मुनाफा कमाने वाली कंपनी है प्रभावित क्या करेगी?
रेलवे का रेलवे के पास चौदह कंपनी है जिसमें से आईआरसीटीसी का अभी तक आईपीओ नहीं हुआ था।
हम्म
लेकिन अब आईआरसीटीसी के शेयर को अब वो बेचना चाह रहे हैं क्योंकि इसमें से आपको नफ़ा आ रहा है।
हम्म
तो इस आईपीओ करण से उनको 645 करोड़ की रुपया कमाने वाले हैं वो, जो कि शुरू हो गया उनका आईपीओ ये हो गया।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन मैं इसमें यही कहना चाहूँगा कि ये एक आईआरसीटीसी रेलवे की एक ब्लू चिप कंपनी थी।
हम्म हम्म
तो इसमें से इसको जो प्राइवेटाइजेशन में ले रहे हैं,
ब्लू चिप का साधारण
मतलब ये मुनाफा वाली कंपनी थी और रेलवे का टिकट पर इस पर मोनोपोली था इसका, क्योंकि आप कोई भी रेलवे का टिकट खरीदेंगे तो आईआरसीटीसी में आएंगे और आईआरसीटीसी रेल पूरी ट्रेन में जो खान पान की व्यवस्था है वो भी आईआरसीटीसी करती है।
हाँ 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 हाँ। हम्म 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 हम्म
राजधानी, दुरंतो, शताब्दी सब में आईआरसीटीसी का ही खान पान है। तो सरकार ने सोचा कि इसको अगर हम डिसइन्वेस्ट करेंगे तो इसमें हमें अच्छी रकम मिलेगी।
हम्म हम्म
अब रेलवे का ही नहीं, पूरी देश में जितनी भी अच्छी कंपनियां हैं, करीब करीब 45, तो सबकी डिसइन्वेस्टमेंट होगी, उसको प्राइवेटाइजेशन में लिया जाएगा। तो आईआरसीटीसी भी उसमें से एक है।
हम्म। तो रेलवे की जो पहले की जो सहायक कंपनियां थीं, जो और सहायक कंपनियां हैं, उससे आईआरसीटीसी कैसे अलग है और सहायक कंपनी का मतलब क्या होता है?
जैसे आपको टिकटिंग, रेलवे का मेन फंक्शन होता है ट्रेन चलाना, गाड़ी चलाना, लेकिन गाड़ी चलाने के लिए आपको टिकट की ज़रूरत है, तो आईआरसीटीसी एक टिकटिंग एजेंसी है।
हम्म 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 हम्म
आप टिकट करेंगे ऑनलाइन तो आईआरसीटीसी के साइट में जाना पड़ेगा।
हम्म
आपको खाने की ज़रूरत है तो आईआरसीटीसी आपको खान पान की व्यवस्था करेगी ट्रेन में।
हम्म
तो आईआरसीटीसी का रोल रेलवे से बहुत ही गहरा था, क्रुशियल था, आप कह कह सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो अभी तक आईआरसीटीसी का डिसइन्वेस्ट नहीं हुआ था, क्योंकि modi सरकार में प्राइवेटाइजेशन पर बहुत ही फोकस है, तो आईआरसीटीसी भी का भी आप कह सकते हैं अब रेलवे का प्राइवेटाइजेशन शुरू हुआ हो गया है। जैसे आईआरसीटीसी को अब पब्लिक ऑफर में ले आए हैं, 645 करोड़ की उम्मीद है। उसके बाद फिर और भी जाएंगे, आईआरएफसी जाएगा, जाएगा।
हम्म
पहले से आपने कॉनकोर को ले लिया है, रेलवे के कई कंपनी IRCON IRCON को ले लिया है।
हम्म हम्म।
अब दो तीन कंपनी है, वो भी जाएँगी प्राइवेटाइजेशन में।
प्राइवेटाइजेशन से जब भी होता है तो एक लिस्टेड कंपनी के तौर पर बन जाती है और लिस्टेड कंपनी हमेशा मुनाफा कमाना चाहती है।
तो जाती है।
तो जब वो मुनाफे वाले कंपनी में ढल जाएगी तो उसके उपभोक्ता या जो कि आम जनता होते हैं और उसके कर्मचारी पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, प्राइवेट कोई भी चीज़ प्राइवेटाइजेशन होता है तो प्राइवेट प्लेयर का सबसे पहला लक्ष्य होता है मुनाफा।
हम्म हम्म।
मुनाफा मुनाफा मुनाफा।
हम्म।
लेकिन वो सरकार के साथ नहीं हो सकता है। सरकार में के साथ तो थोड़ी बहुत आप सहूलियत कर सकते हैं, लेकिन जो प्राइवेट प्लेयर होगा उसके लिए मुनाफा ही सबसे मेन एम उसका होगा।
हम्म।
तो ये इसका भारी असर तो पड़ेगा ही कर्मचारी पर, पर।
हम्म हम्म। और आम उपभोक्ता पे जैसे कि जो हमेशा प्रवास करते हैं, बिना टिकट के चले आते हैं,
उस वो उस उन पर भारी पड़ेगा, वो संभव नहीं होगा।
जो गोरखपुर से आते हैं, दिल्ली से फिर गोरखपुर चले जाते हैं।
कई ट्रेन है, रेलवे ही एक साधन है जहाँ पर से लोग एक कोने से दूसरे कोने जाते हैं सस्ते में।
हम्म। हम्म।
अभी भी थोड़ा रेलवे का टिकट सस्ता है।
हम्म
आ, जिनके पास पैसा है वो तो प्लेन में चले जाएँगे, वोल्वो बस में चले जाएँगे, लेकिन अभी भी एक भारी संख्या है जो ट्रेन पर निर्भर करती है अपना आना जाना के लिए।
हम्म हम्म
कोई पटना से आता है, कोई उड़ीसा से आता है, कोई बाहर से आता है, कहीं से आता है, तो ट्रेन ही उसका एक जरिया है। तो आने वाले दिनों में अब जब प्राइवेटाइजेशन की दौर चल रहा है तो हो सकता है हमारा सर्विस अच्छा हो जाए, लेकिन टिकट का दाम भी बढ़ जाएगा।
हम्म। रेलवे केवल रेलवे तो है नहीं, रेल तो होता नहीं उसमें, प्लेटफॉर्म भी होते हैं, पटरियाँ भी होती हैं, सिग्नल भी होते हैं, वहाँ के कर्मचारी भी होते हैं, उसके हॉस्पिटल भी होते हैं। तो अगर आप इस पूरे चीज़ को बांट दें और आप बताएँ कि कौन से क्षेत्र पब्लिक में रह जाएँगे और कौन से क्षेत्र प्राइवेट में चले जाएँगे, तो क्या?
जैसे देखा जा रहा है, रेल के पास ट्रैक रहेगी, पटरी रहेगी, स्टेशन रहेगा, प्लेटफॉर्म रहेगा, सिग्नलिंग सिस्टम रहेगा, बाकी सारी सुविधाएँ धीरे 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 वो डाइवेस्टमेंट कर रहा है, आउटसोर्स कर रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हाँ। हम्म।
जैसे खान पान की व्यवस्था है वो पहले से प्राइवेटाइज हो गई है, क्लीनिंग की व्यवस्था है वो पहले से प्राइवेटाइज हो गई है, ट्रैक लेइंग की जो व्यवस्था है वो भी प्राइवेट हाथ में चला गया है चला गया है।
हम्म। हम्म।
लेकिन सिग्नलिंग सिस्टम और आपका स्टेशन, प्लेटफॉर्म ये अभी भी रेलवे के पास है, ड्राइवर भी रेलवे का ही रहेगा।
हम्म। इसके पीछे क्या कारण है कि इन सारी चीज़ों को सरकार अपने हाथ में रखना चाहती है और सबको डिसइन्वेस्ट कर रही है? इसके अलावा जो चीज़ें हैं।
नहीं, हो सकता है आने वाले दिनों में शायद ये भी चला जाए, जब हाँ, ये भी हो सकता है, आप you cannot rule out, ये भी हो सकता है।
अच्छा, ये बात भी, हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन अभी तक जो है रेलवे अपना कोर फंक्शनिंग को अपने पास रख के बाकी सब चीज़ को धीरे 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 आउटसोर्स कर रहा है।
हम्म। हम्म हम्म।
उसी संख्या में अभी आपको पता है पचास रूट को अभी प्राइवेटाइज किया जा रहा है।
हाँ हाँ हाँ।
सबसे पहली रूट जो है दिल्ली टू लखनऊ, उसके बाद मुंबई टू अहमदाबाद, ये आईआरसीटीसी को दे दी गई है प्राइवेट ट्रेन चलाने की।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद पचास और रूट है, Delhi to Patna, Delhi Kolkata, Delhi Mumbai, Mumbai to Chennai, Chennai to Kolkata, इस तरह के जितने भी मेजर रूट हैं, जहाँ जहाँ डिमांड है वो सारे रूट प्राइवेटाइज हो जाएंगे।
hmm
तो प्राइवेट प्लेयर अभी ट्रेन चलाएंगे।
आपने बहुत महत्वपूर्ण बात कही कि आईआरसीटी से भी फायदा हो रहा था सरकार को, प्रॉफिटेबल थी, और ये रूट पे भी जो यात्री आते आवागमन होता है उससे भी सरकार को फायदा होता है।
हाँ।
जब सरकार को दोनों जगह से फायदा हो रहा है तो प्राइवेटाइजेशन क्यों?
नहीं, शायद सरकार को, रेलवे को फ़ायदा होता है फ्रेट से, माल की ढुलाई से।
हाँ हाँ। अच्छा अच्छा।
पैसेंजर सर्विस में रेलवे को नुकसान हो रहा था।
हाँ।
अभी चालीस हज़ार करोड़ का नुकसान है रेलवे को पैसेंजर सर्विस में।
हाँ। हम्म।
तो रेलवे उसको और ढोना नहीं चाहता है।
हम्म।
वो चाहता है कि प्राइवेट के हाथ में दे दे तो और उसको अपना हाउलेज चार्ज मिल जाए, लीज चार्ज मिल जाए, जो कि पायलट प्रोजेक्ट पर उन्होंने दिल्ली लखनऊ और मुंबई अहमदाबाद ट्रेन का दो रूट उन्होंने लिया है।
हम्म। हम्म।
आने वाले दिनों में पचास रूट को प्राइवेटाइज करेंगे, डेढ़ सौ ट्रेन का प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा। धीरे धीरे करके entire service is on the privatisation move.
ये हंड्रेड डे एक्शन प्लान जैसा कुछ चला था, इसका मतलब क्या है?
हाँ हंड्रेड डेज प्लान जैसे ये सरकार का था, modi सरकार का, तो इसमें रेलवे भी उसका पार्ट है।
हम्म हम्म।
तो रेलवे ने कहा था कि हंड्रेड डेज के अंदर वो प्राइवेटाइजेशन पॉलिसी को वो फाइनलाइज कर देंगे। प्लस रेलवे में जितनी बड़ी बड़ी कंपनी है, जैसे rail coach factory, modern coach factory Raebareli में है, कपूरथला में है, उसको कॉर्पोरेटाइज कर देंगे।
हम्म।
पांच कंपनी को मिला के एक साथ एक कॉर्पोरेटाइज हो जाएगा, ये भी प्लान था। लेकिन ये दो चीज़ हो नहीं पाया।
हम्म। अच्छा।
प्राइवेटाइज चार तारीख से शुरू होगा, वो भी नॉमिनेशन बेसिस पे होगा, लेकिन प्राइवेटाइजेशन का पॉलिसी अभी आएगा, आर एफ क्यू करेंगे, टेंडर पे जाएगा सरकार, वो अभी हुआ नहीं।
हम्म। हम्म।
और कॉर्पोरेटाइजेशन भी अभी हुआ नहीं। हुआ कहाँ, वो लोग हंड्रेड डेज में कुछ अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग को हटा लिए और बायो टॉयलेट कुछ बनाए उन्होंने, कुछ क्लीनिंग हुआ।
हम्म।
हंड्रेड डेज में ये सब कुछ काम हुआ, लेकिन दो मेन काम जो था, महत्वपूर्ण काम, प्राइवेटाइजेशन एंड कॉर्पोरेटाइजेशन, इस पर अमल नहीं हो पाया अभी तक।
हम्म। अब रेलवे में बहुत बड़ी मात्रा में कॉन्ट्रैक्चुअल लेबर काम करते हैं, जो अनुबंध के आधार पर काम करते हैं, जिनकी सैलरियां बहुत कम होती हैं। और जब रेलवे सरकारी संस्था के बजाय जब प्राइवेट हाथों में चला जाएगा तो इनके पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
इनकी तलवार, इनकी सर पर तो तलवार हमेशा लटक लटकती रहती है, अभी भी लटकेगी।
हम्म, अभी भी मतलब।
जब प्राइवेटाइज होगा ये ये और ही स्थिति गंभीर होगा, क्योंकि जो अब प्लेयर आएगा प्राइवेट प्लेयर, वो तो मुनाफा के लिए आएगा, तो वो इस सबसे नहीं घबराएगा।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
सरकार के लिए भले ही कुछ सहूलियत मिल सकता है, लेकिन उनके लिए नहीं मिल सकता है।
हम्म।
सरकार को पैसा चाहिए, modi सरकार को पैसा चाहिए, और पैसा भी है नहीं, तो यही सब तरीका है, प्राइवेटाइज करके भी बेचो, सरकारी संपत्तियां बेच दो, सरकारी कंपनियां बेच दो।
हम्म।
अभी डाइवेस्टमेंट हो रहा है, आप देख रहे हैं रेलवे में हो रहा है। जिस जिस कंपनी से अच्छा पैसा नहीं है, जो नुकसान में है, जैसे बीसीएल है, कोंकण है, उसमें पैसा नहीं है तो उसको डाइवेस्टमेंट नहीं किया जा रहा है।
हम्म। हम्म।
लेकिन जहाँ जहाँ है, IRCON है, आपका RITES है, आईआरसीटीसी हो गया, ये सबको डाइवेस्टमेंट किया जा रहा है।
हम्म।
अभी कॉन्कोर करेगा, कॉन्कोर में पूरा स्ट्रेटेजिक सेल हो जाए, जैसे एयर इंडिया बिक रहा है, कॉन्कोर को भी उसे कर देंगे, सरकार के पास सिर्फ पच्चीस परसेंट रह जाएगी, बाकी सब प्राइवेट में चला जाएगा।
हम्म हम्म। ये प्राइवेटाइजेशन का तरीका क्या होगा? क्या जो प्राइवेट प्लेयर हैं, जो निजी खिलाड़ी हैं, वो ट्रेन खरीद लेंगे कि लीज पर लेंगे?
पहली शुरू शुरू में शायद लीज में ले, लेकिन बाद में वो फिर इंपोर्ट कर सकते हैं, अपने बना सकते हैं।
हम्म हम्म।
उनका भी यही आइडिया है कि हम ये सब घिसा पिटा ट्रेन को ले क्यों, अब अगर हम चलाएंगे तो अच्छा ट्रेन लेके आएंगे, तो रोलिंग स्टॉक वो नया लाएंगे, लेकिन जब तक नहीं आ जाता है तब तक रेल से लेके चलाएंगे।
हम्म हम्म। हम्म।
हाउलेज चार्ज होगा, वो डिपेंड करता है आप किस रूट पे आप जाएंगे। तेरह लाख, चौदह लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख रेलवे उनसे ले लेगी, बाकी आप अपना ट्रेन चलाइए।
आपसे अंतिम सवाल कि बहुत लोग ये कहते हैं कि जब सरकार बहुत सारे संस्थाओं का या बहुत सारे जो सरकारी उद्यम हैं उनका जब प्राइवेटाइजेशन कर रही है तो रेलवे का प्राइवेटाइजेशन करने पर इतना विवाद क्यों?
हम्म, हम्म, हम्म। Railway is considered as the life line of the country.
हम्म।
ये पूरी इंडिया का एक कोने से दूसरे कोने तक जुड़ा हुआ है।
हम्म हम्म।
दो करोड़ से भी ज़्यादा पैसेंजर पर डे इस्तेमाल करते हैं, कहाँ से कहाँ आते हैं।
हम्म।
अगर इस इसमें अगर इसमें हो, सरकार के पास इसको रहना चाहिए। अगर इसको आप प्राइवेट में ले जाएंगे तो शायद उन लोगों को दिक्कत होगा, क्योंकि टिकट का प्राइस बढ़ जाएगा, बहुत ही बढ़ जाएगा, जो कि आम जनता की रीच में नहीं रहेगा।
हम्म हम्म
तो जो रेलवे को लाइफ लाइन कहते हैं, इसीलिए कहा जाता है, क्योंकि उस पर टिकट सस्ता होता है। आदमी पटना से दिल्ली आया, दिल्ली से कलकत्ता गया, तो आने वाले दिनों में भी जाएंगे, लेकिन टिकट का दाम बढ़ जाएगा।
हम्म हम्म
तो ये आप जैसे एयर इंडिया को बेचा जा रहा है, तो एक तरह से आप कह सकते हैं रेलवे भी प्राइवेटाइजेशन के रास्ते पे है। जहाँ प्राइवेटाइजेशन होती है वहाँ आपको मालूम है मुनाफा के लिए ही कोई आएगा, तो कोई मुनाफा करेगा तो फिर इसलिए लोगों की कदर क्यों करेगा, वो तो अपना मुनाफा ही लेगा ना।
हम्म हम्म।
आपको टिकट मिले ना मिले उसे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो टिकट का दाम ज़्यादा रखेगा और लोग आएंगे, सर्विस अच्छा देगा वो, लोग आएंगे, लेकिन वही लोग आएंगे जो लोग आ सकते हैं, अफोर्ड कर सकते हैं। तो आने वाले दिनों में शायद उनके लिए कुछ तकलीफ होगा, बढ़ेगी, ये मेरा मानना है।
शुक्रिया इस विषय पर हमसे बातचीत करने के लिए। घनघोर आर्थिक असमानता वाले देश में सस्तेपन को हटा दिया जाए तो आम जनता पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये भी समझना हो तो privatisation of railway का अध्ययन कीजिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।